राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने शिक्षक भर्ती परीक्षा यानी reet level 1 के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की तारीख की घोषणा कर दी है, जिसके तहत प्रदेश भर में 5 जुलाई से 17 जुलाई 2023 तक सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक जिला शिक्षा अधिकारी मुख्यालय पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। लेवल 1 में शॉर्टलिस्ट अभ्यर्थी अपने गृह जिले में दस्तावेजों का सत्यापन करवा सकेंगे। वहीं जिन अभ्यर्थियों के गृह जिले में यहाँ की सुविधा नहीं है, उनके लिए नजदीक के जिलों में व्यवस्था की गई है। इसके बाद 21,000 पदों के लिए फाइनल रिजल्ट जारी कर अभ्यर्थियों को पोस्टिंग दी जाएगी। 17 जुलाई 2023 तक इस प्रक्रिया के बाद राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड उम्मीदवारों की फाइनल लिस्ट को बीकानेर शिक्षा विभाग भेजेगा, जहां से फाइनल रिजल्ट के आधार पर उम्मीदवारों को पोस्टिंग दी जाएगी। माना जा रहा है कि इस पूरी प्रक्रिया में लगभग 2 महीने का वक्त लग सकता है। ऐसे में 21,000 पदों पर इसी साल सितंबर तक उम्मीदवारों की पोस्टिंग मिलने की पूरी उम्मीद है। कैसे करें डीवी की तारीख पता? शिक्षक भर्ती परीक्षा में 21,000 पदों के लिए 41,546 शॉर्टलिस्ट उम्मीदवार शाला दर्पण पोर्टल पर अपनी लॉगिन आईडी से खुद के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की तारीख का पता लगा सकेंगे। इसके लिए उन्हें शाला दर्पण मॉड्यूल पर रजिस्ट्रेशन करना जरूरी होगा। इसके साथ ही अगर किसी व्यक्ति को पोर्टल पर किसी तरह की समस्या आती है तो वह अपने गृह जिले में शिक्षा अधिकारी मुख्यालय में बने कंट्रोल रूम में भी अपनी शिकायत दर्ज करा सकेंगे। आपको बता दें, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा 26 मई 2023 को शिक्षक भर्ती परीक्षा यानी रीट मेंस लेवल 1 का रिजल्ट जारी किया गया था, जिसमें बोर्ड ने 21,000 पदों के लिए कुल 41,546 अभ्यर्थियों को शॉर्टलिस्ट किया था। इनमें 38,280 कैंडिडेट नॉन टीएसपी यानी ट्राइबल सब प्लान क्षेत्र से हैं, वहीं 3,266 कैंडिडेट टीएसपी क्षेत्र से हैं। ऐसे में अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और जिला आवंटन के बाद उन्नीस हज़ार एक सौ बानवे अभ्यर्थियों को नॉन टीएसपी जबकि 1,808 कैंडिडेट को टीएसपी क्षेत्र में पोस्टिंग दी जाएगी। वहीं माना जा रहा है कि लेवल 2 के लिए अगले सप्ताह डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की तारीख जारी कर दी जाएगी। वहीं इस बारे में जानकारी देते हुए राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष उपेंद्र यादव ने कहा कि कर्मचारी चयन बोर्ड ने लेवल 1 के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की तारीख का ऐलान तो कर दिया, लेकिन हम चाहते हैं कि जल्द से जल्द डीवी की प्रक्रिया पूरी होने के साथ ही उम्मीदवारों को पोस्टिंग भी दी जाए, क्योंकि चुनावी साल में जल्द ही आचार संहिता लग जाएगी। ऐसे में अगस्त के आखिरी सप्ताह तक उम्मीदवारों को पोस्टिंग दी जाए। इसके साथ ही लेवल 2 के लिए डीवी की प्रक्रिया भी जल्द से जल्द शुरू की जाए, ताकि प्रदेश के हजारों बेरोजगार युवाओं को रोजगार मिल सके। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें और अगर आपके पास हमारे लिए कोई भी सवाल हो तो उसे कमेंट में लिख के हमें जरूर बताएं। जल्द ही आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो पे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।